नमस्कार, स्वागत है आप सभी का गने सायश्टो हैल्प में मैं हूँ डॉक्टर दिलीप और आज हम बात करेंगे मीन राशी के बारे में अप्रेल के महिने में हम बात करेंगे मीन राशी की और मीन लगन की अथार्थ अगर आपका चंढ्रमामीन में है तो उसकी या फिर आपकी पहला जो भाव है पहला जो घर है कुंडली का उसमें ऐसे बारेंक कगर लिखा हुआ है तो उसकी भी दौनों की बाते करेंगे हम तो इससे पहले की मैं सुरू करूँ हम बात करेंगे carrier के बारे में, बिवहा के बारे में, प्रेम संबंधों के बारे में, ब्यापार के बारे में, बच्चों के बारे में, education के बारे में, सभी चीजों के बारे में बात करेंगे, तो बता दो कि बहुत अच्छा महिना है आपके लिए, बहुत ही अच्छा महिना है, इस महिना मतलब कि ऐसे महिने कमी आते हैं जैसे ही आपकी कुंडली देखो तो ध्यान जाता है सीधा लाब भाव के उपर उस भाव के उपर जो भाव जीवन की इच्छाओं की पूर्ती करता है जो हमारी जो भी भौतिक इच्छाएं हैं चाहे वो घर खरीदने की हो चाहे हमारे गाड़ी खरीदने की हो शादी होने की हो बच्चे होने की हो बयापार पढ़ाने की हो और सर्विस में उपर जाने की हो सभी जो कंट्रोल करता है वो करता है ग्यारेमा भाव पहले तो ग्यारमे भाव का स्वामी ग्यारमे भाव में बैठा है और शनी आपके लिए बहुत सुभ है गोचर में ग्यारमे भाव में शनी का गोचर इसके साथ साथ गुरू भी आप वहां आ गए है गुरू वहां पर आ गए है जो कि आपके लगन के स्वामी है फिर से एक राजयोगा, मतलब कि जवरदस्त राजयोगा पर राजयोगा बने हुए हैं, आपकी कुंडली में, तो बहुत ही अच्छा समय है, ट्रांजिट के अकॉर्डिंग, बहुत अच्छा समय है, धन आएगा, पैसा आएगा, ब्यापार में उन्नती होगी, कैरियर में उ अच्छा है, इसके साथ साथ आपके गुरू, आपके बड़े भाई, आपके छोटे भाई, मतलब आपके जो सहयोगी हैं, वो आपका साथ देने वाले हैं, अगर शनी की बात करें, तो शनी, दसम, दसमी राशी को दिनोट करते हैं, आपके ग्यारम और बारे भाव के स्वा है, उससे आपको कोई बड़ा लाव हो सकता है, इस महीने, अगर गुरू की बात करें, तो गुरू आपके लगन लोट तो हैं ही, और दसम भाव के स्वामी भी हैं, इसका मतलब आपके जो आपकी खुद की जो इंटेलिजेंट है, आपकी खुद की जो विद्धता है, उसक बलबूते पर आप उपर जाएंगे, सफलता हासिल करेंगे, और बहुत सफलता हासिल करेंगे, इसके साथ साथ दसम इस्थान दिखाता है आपके जो बॉसेज हैं, आपसे जो आपके जो अगर आप बिजनिसमेन हैं, तो उसमें जो आपसे बड़े बिजनिसमेन हैं, उनका भी आपको साथ मिलेगा और इसके थुरू आपको लाब भी होने बाला अच्छानक लाब को भी दिखा रहा है जैसे कि लोटरी लग जाती है किसी की शेयर मार्केट में कैसे कहीं पैसा डाला हो तो वो बढ़ जाए कुछ ना कुछ लाब को दिखा रहा है मेन राशी के लिए मेन लगन के लिए बहुत जवरधस टाइम है क्यो falar सारे गुरह चाय लगन से हो चाय चंद्रमा से हो बहुत बहुत ग्रेट रिजट देते हैं बहुत अच्छा रिजट देते हैं तो इस तरह से देखते हैं तो पहली नजर में लाब ही लाब दिख रहा है इसके अलावा दूसरे घरा को थोड़ा देख लेते हैं अब अगर हम जैसे गुरू की बात करें गुरू आपके आ रहे हैं 11 में भाब में तो लाब बढ़ाएंगे इसके साथ साथ वो जो देख रहे हैं यहां से एक, दो, तीन, चार, पांस, तीसरे स्थान को देख रहे हैं यात्राइं हो सकती हैं काफी सारी आपका जो कम्यूनिकेशन है वो बढ़ेगा आपका जो दायरा है वो बढ़ेगा आपको लोग जाद जानेंगे और जितने यात्राएं करेंगे उतना ही आपका भाग साथ देगा दूसरा जो main event जो दिख रहा है वो दिख रहा है कि तीसरे स्थान का स्वामी तीसरे ही भाव में है तो आपके जो छोटे भाई हैं आपके जो छोटी बेहन हैं आपके जो आसपास की जो लोग हैं, उनका बड़ा सही योग मिलने वाला है, यात्राओं के थुरू लाव होने वाला है, आपका जो communication है, आपका जो बात करने का तरीका है, आपका जो लिखने का तरीका है, वो काफी artistic होगा, काफी romantic होगा, काफी खूपसूरत होगा, इसके सा अगर आप इस फील्ड में हैं, क्या पता आप एक पैंटर हैं, चितरकार हैं, आर्टिस्ट हैं, डिजाइनर हैं, कुछ डिजाइन करते हैं, गाना गाने वाले हैं, कुछ ऐसा जिससे शुकर का कलातमक हैं, व्यक्ति हैं, हो सकते हैं, आप डॉक्टर ही हो पर आपका कला के तर में आपके overall जो life है उसमें prosperity आएगी, आनंद आएगा धन आएगा, पैस आएगा शुकर धन को दिखाते हैं, भोग को दिखाते हैं, सांसारिक सुख और आनंद को दिखाते हैं, तो वो काफी बढ़ेंगे, काफी बढ़ेंगे और आपके छोटे भाईयों से, छोटी बहन से, उनसे जो आपके साथ के लोग हैं, उनसे सम्मंधों में भी काफी सुधार होगा, काफी सुधार होगा, गुरु यहां से बैठ कर पंचम इस्थान को देख रहे हैं आपके, इसका मतलब यह है कि आपके एक तो आपके जीवन में कोई आ सकता है, क बच्चा आ सकता है, बेवी आ सकता है, क्योंकि पाचमंगर होता ही इन चीजों का है, प्यार का होता है, एजुकेशन का होता है, इंटेलिजेंस का होता है, और बच्चे का होता है, जो भी हम create करते हैं, तो सबसे जो important thing, चीज जो हम create करते हैं, वो बच्चे ही होते हैं, तो उसको तीन-तीन ग्रह देख रहे हैं तो बहुत चवरदस्त योग हैं इस चीज के शादी बिवा होने के और घर में नया महमान आने के गुरु यहां से बैठ कर आपके सब्तम को भी देख रहे हैं मतलब आप दोनों के बीच में प्यार भड़ेगा आपकी अगर शादी हो चुकी है तो आप पती-पतनी के बीच में जो छोटी-मोटी अन्बन चल रही थी वो धीर-धीर दूर होंगी एक दूसरे का आप लोग साथ देंगे एक दूसरे को जादे अच्छाई से समझ पाएंगे एक दूसरे को टाइम जादे दे पाएंगे और इसके थूरू आप एक दूसरे को जान पाएंगे इसके साथ-साथ अगर हम देखें तो शुक्र जो है वो अपनी हिराशी में बैठे हुए है एक तरफ से गुरू आपके सब्तम भाव को देख रहे हैं तो जिनकी शादी हो चुकी है वो अपने पारवारिक जीवन का शादी बिवहा का जो जीवन होता है उसका आनंद सुक भोक ले पाएंगे इसके साथ-साथ जो लोग सिंगल है जिनकी अभी शादी नहीं हुई है उनको भी और सादी करना चाहते है उनकी एज है कुंडली में अच्छे योग है तो काफी हद तक इस तरह के योग हैं आपकी किसी से मुलाकात हो सकती आपको प्रेमी या प्रेमी का आपके जीवन में आ सकता है यहां तक की है कि आपको हो सकता है कि चूज करना पड़े कुछ जादे ही लोग आपके जीवन में आ जाएं इस तरह की चांसेज भी बनते हैं तो धर्म का पालन करते रहिएगा तो बहुत अच्छा है इस तरह के इस नजरी से देखा जाए कैरियर के नजरी से अच्छा है बिजनिस के नजरी से अच्छा है बच्छों के लिए अच्छा है प्रेम संबंद आपसी बहवार के लिए अच्छा है तो थोड़ी सी साबधानी क्या बरती जा सकती है वानी को सूइट रखना है अच्छा बोलना है फालतु के जंजट में नहीं पढ़ना है क्योंकि शुक्र सूर्य जो है दूसरे भाव में आएंगे आपके तेरे तारिक के आसपास तो सूर्य ऐसे तो एक्जॉल्टेड है पर थोड़ा से अभिमान ला सकते हैं आपके वाणी में थोड़ा गर्व ला सकते हैं आप थोड़े कमांडिंग हो सकते हैं और वो लोगों को हो सकता है कि पसंद ना है इस वैसे छोटा मोटा नुकसान भी हो सकता है पर धनलाब कराएंगे एक्जॉल्टिट प्लैनेट है तो धनलाब होगा पैसा तो आएगा नएने पैसे के सोर्स बनने वाले हैं ग्यारे में भाव में इतने ग्रहे बहुत बहुत अच्छा मुबारक हो आपको अगर आपकी कुंडली सपोर्ट कर रही है तो कोई नई अच्छी ख़वरें आपको मिलेंगी जो आपने सोची भी नहीं थी हो सकता है कोई कॉंट्रेक्ट वगरा आपका चल रहाए होगा नहीं होगा तो वो हो सकता है उस पर हाँ हो सकती इस तरीके से कि आप साहथ सोच रहे हो कि शाद हो ना क्योंकि कंडिशन आजकल ऐसी चल लिए कि शायद ना हो पाए पर हो जाएगा तो उमीद कायम रखें आपकी ट्रांजिट मिनिमों आपको सपोर्ट कर रहा है पर यह एक बहुत ही बात है वो सभी रवासराशियों के लिए आपके लिए नहीं अब जरह ध्यान से देखें तो राहू और केतू उसके बाद सारे ग्रहें इनके बीच में आए हुए है तो बड़ा कार्मिक समय चल रहा है एक तो कोरोनोवारस वाप जो सुन रहे है तो ऐसा कुछ देखें ध्राहू केतू के बीच में इतने सारे ग्रहें सारे ही ग्रहें हैं चंदमा तो घूमता रहता है तो कार्मिक्स समय चल रहा है वो सभी राशियों के लिए है किसी राशियों के लिए यही कार्मिक्स में उन्हें बहुत उपर ले जाएगा आपकी राशिय से लगता है बहुत उपर ले जाएगा तो इस तरह का है अगर हम बात करते हैं मंगल की तो मंगल exalted हो रहे हैं तो घर खरीदने का गाड़ी खरीदने का फ्लैट खरीदने के योग बने हुए हैं मंगल आपके भागेश हैं और भागेश जो हैं वो गारे में घर में जा रहे हैं इसका मतलब है कि higher education के थूँ अगर आप student हैं आपको लाव होगा आपको education के लिए कहीं जाना पढ़ सकता है विदेश अगर जाना पढ़ सकता है तो उससे आपको लाव होगा आपके जो bosses हैं आपके जो गुरू हैं उनसे आपको लाव होने वाला है तो कि ninth lord इन चीज़ों को दिखाता है इसके साथ आपके छोटे भाई से जो मैंने बताए को कि मंगल खुद में siblings को दिखाता है उनसे लाव होने के chances है मंगल यहाँ पर बैठकर पंचम आपको देख रहा है तो बच्चा आपके घर में नया महमान आएगा उसके chance तो बन रहे है 100% पर यहाँ थोड़ा सा बन रहा है कि आप यह भी आप कुछ ज़्यादा strict हो सकते हैं बच्चों के साथ तो उनके साथ ज़्याद नर्मी से प्यार से पेस आए बुद्धिमानी से कामने गोस्सा न दिखाए उनके उपर तो आपके लिए यह मंगल का ज़्यादे वेनिफिक होगा मंगल यहाँ से आपके छटे भाब को भी देख रहे हैं तो स्वास्त का थोड़ा किधाल रखें ज़्यादे मीठा न खाएं ज़्यादे तली भुनी चीज़ें न खाएं और अपने कार और आराम का एक जो है टाइम टेबल बनाए ताकि आपको शरीर का आराम भी मिले और आपकाम भी करते रहें इस तरह का चाकि उसका स्वास्त आपका सही रहे अगर राहु की बात करें तो राहु आपके अश्टम को देख रहे हैं तो सास ससुर्जों है उनसे थोड़ा सा अन्बन हो सकती है तो अपने सास ससुर्जों है उनके साथ प्रेम भेवाब बनाए रखें भई रिस्ते बने रहने चाहिए टाइम तो आता जाता है तो अगर कोई बात होती है तो उसे प्रेम से सुलजा लें और राहू यहां से बैठकर आपके दसंभ आपको भी देख रहे है पर फिलाल तो आपका सुर्जों सेकिड में आ रहे हैं तो मतलब थोड़ा बहुत अन्बन हो सकती है बहुत से पर इंडा इंडा आपको फायदा होने वाला है रापु यहां से आपके बारमे घर को देख रहे है इसका मतलब बिदेश यात्रा, बाहर की यात्रा दूसरे कल्चर के जो लोग है उनसे आपका मिलना जुलना हो सकता है या उसमें आपका इंट्रेस्ट जा सकता है हो सकता है आप घूमने ना जाएं पर आप डॉकुमेंटरी देखने लगें ऐसी जो बाहर की है हो सकता है कोई सीरियल आपको ऐसा पसंद आए जो दूसरे कल्चर को दिखाता है मतलब कोई न कोई रोजहान जाएगा आपका बाहर की तरफ विदेश की तरफ दूसरे कल्चर की तरफ और अगर हम बात करते हैं आपके राहु का जो दसम पर जो एसपेक्ट है तो पिता से थोड़ा वतन बन हो सकती है कुछ खास नहीं है उसमें क्योंकि सिर्फ राहु देख रहे हैं के तु वहाँ पर बैठे हैं कभी कभी आलस आ सकता है आपका जो ध्यान है ऐसी चीजों की तरफ जा सकता है जैसे जोतिश हो गया, योगा हो गया, मेडिटेशन हो गया आप थोड़ से जादा स्पूरुचियल और अध्यात्मिक लाइफ की तरफ इंट्रेस्ट ले सकते हैं आपका ऐसा मन हो सकता है और आप अगर ऐसा करेंगे तो यह आपके कैरियर के लिए भी अच्छा होगा थोड़ा सा अगर भगवत गीता पढ़ेंगे, थोड़ा सा यूगा करेंगे इसके साथ साथ अपने कैरियर प्रधान रखेंगे तो आप अपने आपको जादे बैलेंस रख पाएंगे सब्तम का स्वामी लगन में आ रहा है तो आपकी जो पतनी है या आपकी जो पती है वो आप पर थोड़ा कम हंट करने की कोशिश करेंगे वो आपको दिखाना चाहेंगे यह काम ऐसे होता है, ऐसे नहीं होता है तो आप सुन लिजेगा, मान लिजेगा बात अगर सही है तो अगर सही भी नहीं है तो प्रेम से समझाईएगा और गुसा होने की कहाँ पर कोई गुनजाइस नहीं है रिष्टों में वैसे भी आपके जो मंगल हैं, एक, दो, तीन, चार आपके फैमिली के लाइफ को देख रहे हैं, तो गुसे को और धहरे को गुसे को आने नहीं देना है, और धहरे को बनाए रखना है दो चीजों का ध्यान रखना है, गुसे को नहीं आने देना है आता है तो उसे देखें क्यों आ रहा है ध्यान दें पर जबाब न दें वो थोड़े दिर में शान्त हो जाएगा और धहर रखना है जल्दवाजी नहीं करनी है कुछ कहने में कोई निर्ड़े लेने में पहले अच्छी तरह से सोच समझ के फिर करना है जाद है भावुकता में कोई लेने नहीं लेना है गुरू जो है वो ग्यारे में भाव से एक, दो, तीन, चार, पांच इसके बारे में हमने बात की इसके बारे में बात की इसके बारे में भी बात की शनी के अप थोड़े aspect देख देते हैं शनी आपको धैर देंगे जो मैं कहता था धैर चाहिए शनी उसमें आपकी सहायता करने वाले हैं सनी यहां से आपके पंचम को देख रहे हैं तो आप काफी हद तक strict रहेंगे काफी हद तक discipline रहेंगे काफी हद तक जो आपकी सोच होगी practical रहेगी इस साल और जो जरूरी है आपके लिए जो आपको help करेगी शनी इसके साथ सत अश्टम को भी देख रहे हैं तो थोड़ा स्वास्त का धान रखेगा स्वास्त का धान रखेगा अपना जो time routine है वो खाना पीना चलीजेगा और work और जो rest है उसके बीच जो है balance रखेगा और जो साथ ससूर से थोड़ी सनी गरबट करा सकते हैं तो उसका थोड़ा धान रिखेगा यहाँ एक खास बात है कि अश्टम का स्वामी आपके ठड़ भाम में आ रहा है और अपनी हिराशी में है तो एक तरह से आपको साथ ससूर से कोई लाब भी हो सकता है पतनी के थुरू लाब हो सकता है फीमेल के थुरू लाब हो सकता है आप जहां काम करते हैं वहाँ पर भी कुछ female ऐसी हो सकती जो आपके लिए helpful सावित हो उनसे interaction ज़्यादा बढ़ सकता है इस्त्रियों से ज़्यादा interaction बढ़ सकता है और जो लोग single है जो लोग की शादी नहीं यह उनका बड़ा chance है किसी से मिलने का, मुलाकात का, शादी ब्यवा का, प्रेम का, प्रेम संबंध होने का और ये प्रेम शादी में भी बदल जाए तो कुछ कह नहीं सकते क्योंकि गुरू की जो डश्टी है वो सब्तम पे आ रही है और शोकर जो है 33 स्थान में है शुकर 3, 7 और 11 स्थान में बहु इस्त्री योगा देते हैं इस्त्री तो नाम सिर्फ नाम के लिए बहु पूरुष भी कह सकते हैं मतलब की chances है कि बहुत सारे आपके संबंध ना हो जरूरी नहीं है क्योंकि आपकी जर्म कुंडली पे डिपेंड करता है पर chances है कि लोग आपके जीवन में आएंगे तो अगर आप single है तो आप choose करें कौन सा आपको पसंद है तो इस तरह की इस्तिती आ सकती है अगर आपकी कुंडली भी support कर रही है तो आप ध्यान लखिएगा कि जो गोचर वही दे सकते हैं जो कुंडली में लिखा है पर गोचर बहुत अच्छा है आपके लिए overall एक से एक भड़के योग बना हुआ है overall देखा जाए तो शनी अच्छे गुरू अच्छे मंगल अच्छे और कैच्छे यह 11-11 में इस थान में तीन-तीन ग्रह बहुत अच्छा बहुत बढ़िया योग है आपके लिए अब इसके बाद हम बात करते हैं थोड़ा क्या थोड़ा सा ध्यान लखना है एक तो बाणी का ध्यान लखना है थैर बनाए रखना है माता का स्वास्त का ध्यान लखना है और पिता के साथ या बौस के साथ कोई नबन होती है तो उसको प्रेम से सुलजाना यही कुछ बाते हैं बच्छों के साथ ज़ादा Shtrick नहीं होना है उनको प्यार से समझाने की कोशिश करना है तो इसके बाद हम बात करते हैं तोहारों की क्या-क्या तोहार है इस महिने में तो दो तारिक को दो अपरेल को राम नम्मी है इस दिन जो चंद्रमा है वो पुष्य नक्षत्र में रहेंगे गुरुवार का ये दिन है तो इस दिन अगर कोई सुभकाम किया जाए तो वो बढ़ता है कोई चीज खरीदी चाए जो भो भी बढ़ती है पुष्य अक्षुली नक्षत्र है जो पोशित करता है इसकी जो डाइटी है वो ब्रहस्पती है गुरु गुरुदेव ब्रहस्पती है तो बहुती सुभ नक्षत्र माना गया है शादी को छोड़कर आप कुछ भी कीजिए उसके लिए ये जो है अच्छा नक्षत्र होता है तो एक बहुत अच्छा दिन है तो अगर आपको कोई सुरुबात करनी है कुछ खरीदना है तो आप खरीद सकते हैं सौना खरीद सकते हैं कोई चीज इन्वेस्ट करेंगे तो बढ़ेगी ऐसा बोलते है इसके बाद आठ तारिक को हनवान जैनती है हनवान जैनती हनवान जी का समंध है शनी महाराज से तो अगर आपकी दशा महादशा में शनी ऐसा चल रहा है जो फेवरवल नहीं है आपको कुछ शनी के उपाय करने है तो उसके लिए बहुत अच्छी देट है आप तान पुन्ने जो करना चाहें देबो कर सकते हैं सुन्दर कांड का पाठ कर सकते हैं हनवान जी पर सिंदूर चड़ा सकते हैं और केतु के लिए भी बोलते हैं कि हनवान जी को जहंडा चड़ाते हैं देवी माता को और हनवान जी को बजरंग वली को तो वो भी आप कर सकते हैं इस दिन उसका आपको लाव मिलेगा लाल रंग का जंडर चढ़ाते हैं केतू के लिए अगर वो आपकी कुंडली में unfavorable है तो इस दिन वो जाद effect होगा इसका उसके बाद 22 तारिक को अमावस्या है, अमावस्या हमारे पित्रों से जुड़ी हुई है हमारे जो lineage है उससे जुड़ी हुई है तो अगर आपकी कुंडली में पित्र दोश है सूर afflicted है सूर से नवमा दसमा घर है afflicted है, पांचमा या नौमा घर है घर जो है वो afflicted है, आपकी कुंडली में पित्र दोश है, तो अमावस्या एक अच्छा अवसर है, पूजा करने का, मंत्र जाप करने का अनुष्ठान करने का तो उस दिन जाद अलाब होता है इसके अलाब अभी बोलते हैं कि हम आवस्या को आपको दान पुन कुछ करना ही चाहिए इससे आपको पूर वजों का जो एंसेक्सर्स हैं उनका आशिरवात पराप्त होता है इसके साथ साथ 26 अपरेल को अक्षय तृतिया है ये ऐसा दिन है जिस दिन चंद्रमा और सूर्देव दोनों ही अपनी उच्चराशी में होते हैं तो बहुत ही अच्छा दिन है किसी चीज को शुरू करने का किसी अच्छी चीज को शुरू करने का अक्ष है जिसका नाश ना हो जिसका छै ना हो तो इस तिथी का आप लाब उठाइएगा उपयोग कीजिएगा कोई ऐसी चीज अगर आपका प्लान है कुछ काम सुरू करने का जो बढ़े कोई सुभ काम तो वो जरूर कीजिएगा तो ये था मेरी तरफ से अप्रेल का मीन रा स्क्राइब कीजिएगा और जो घंटी वाला जो बटन है उसको दवाना मत भूलेगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल चगे अगर आपकी कोई सला है किसी तरह से क्या करना चाहिए किस तरह से इस प्रोग्राम को और खूपसूरत बनाया जा सकता है या कोई आपको कमी भश्य लिखिएगा इसके साथ ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार